नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Success In Glaze में। दोस्तों आज मैं Glaze के बारे में बात करने वाला हूं। आखिर लोग Glaze को क्यों छोड़ते हैं और Glaze को लोग ज्वाइनिंग क्यों करते हैं। बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिनको जानना बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों मैं बता देता हूं कि Glaze को छोड़ने का कारण क्या है और Glaze में रहने का क्या कारण है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Glaze को छोड़ने का कारण क्या है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो न्यू न्यू आते हैं, काम करते हैं, शुरुआत में उनको पता नहीं होता है कि हमको काम कैसे करना है। वो पढ़े लिखे तो होते हैं, एक्सपीरियंस होता है, लेकिन जिस फील्ड में वो आए क्या उनको उस फील्ड का पता है? कतई नहीं। अगर होता पता तो वो आते ही नहीं पहली बार। अगर पता नहीं है तो वो कैसे काम करेंगे और काम छोड़ते क्यों हैं? तो दोस्तों मैं बता देता हूं कि बहुत सारे ऐसे लोग आ तो जाते हैं, अपन गलत तरीके से बताएंगे तो आ ही जाएंगे, लेकिन दोस्तों कभी भी आप गलत तरीका मत बताना। क्या आप कभी भी गलत तरीका मत बताना, बल्कि आप जो हकीकत होता है नेटवर्क मार्केटिंग का वो ही बताना। ऐसा नहीं कि बड़ा चढ़ा के बता दिया ये गलत है। उसके बाद सबसे पहला पॉइंट आता है Glaze में नहीं रहने का कारण। क्या सबसे पहले वो ज्वाइनिंग तो ले लेते हैं और उनको बोलते कि हमारे को चार व्यक्ति ज्वाइन करवाने। कितने? चार व्यक्ति। वो सोचेगा कि मैं तो फंस गया, लेकिन चार व्यक्ति और क्यों फंसाऊं, पहले जान लेता हूं क्या हकीकत है, क्या करता है। तो वो ट्रेनिंग अटेंड नहीं कर पाता। बाद में क्या आता है, उसको सोचना शुरू कर देता है और वो विचार करता है कि क्या ऐसे से ऐसा होता है या ऐसे से ऐसा होता है, और वो वहीं पर ख़राब हो जाता है। और उसको ट्रेनिंग टाइम पे ना मिलने के कारण उनका नेटवर्क ख़राब हो जाता है, यानी कि वो गेस्ट ख़राब हो जाता है और वो काम नहीं करता है। एक महीने दो महीने रुक जाता है, लेकिन उसको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं मिलती है। ये आपका बहुत बड़ा प्रॉब्लम रहता है और वो गेस्ट आपको छोड़ देता है और आपसे नाराज़ हो जाता है और वो ज्वाइनिंग नहीं लेता है। तो इससे अच्छा है कि आप लोग क्या करेंगे। और Glaze में काम नहीं करने का दूसरा कारण क्या? दूसरा कारण यह है कि वो लोग जो आपके साथ आए हैं उनके साथ आप टाइम नहीं देते, आप उनको बताते नहीं, आप उनसे बातचीत नहीं करते। तीसरा कारण आपका सबसे बड़ा कारण है कि आप पैसे लगा लेते लेकिन उनको समझाते नहीं कि काम कैसे करना है। और चौथा कारण है आपका सबसे खतरनाक, आप उसको समय समय पर फॉलो नहीं करते, जिसकी वजह से वो गेस्ट खराब हो जाता है। आपको फॉलो करना बहुत ज़रूरी, अगर फॉलो ही नहीं करोगे तो वो ज्वाइनिंग कैसे होगा और वो नेटवर्क आपका खराब हो जाएगा और उसकी वजह से वो नेटवर्क खराब हो जाता है और घर जाता है और नेगेटिव बातें करता है और जो भी व्यक्ति आता है उसको मना बोल देता है कि Glaze में नहीं जाना, नहीं जाना।
क्यों? बोलेंगे ग्लेज कंपनी खराब है, लेकिन खराब कहाँ है? अपन खराब थे, अपने फॉलो नहीं किया, अपने उसको समझाया नहीं, सिखाया नहीं, इसकी वजह से वो गेस्ट खराब हो गया। और दोस्तों दूसरा सबसे बड़ा कारण आता है कि ग्लेज में ज्वाइनिंग होकर काम क्यों लोग कर रहे, किस प्रकार कर रहे। तो इसमें सबसे बड़ा कारण है कि वो प्रॉपर फॉलोअप करते, क्या प्रॉपर फॉलो करते और लंबे समय तक उसको फॉलो करते और वो जमे रहते। दूसरा कारण है कि उनको प्रॉपर trending मिलती है जिसकी वजह से वो रुके रहते हैं। और चौथा कारण है जो कि आपकी अपलाइन कैसा व्यवहार करती है। और उसके बाद का एक और मोस्ट और इम्पोर्टेंट है कि आप और आपकी अपलाइन के साथ साथ आपकी डाउनलाइन कैसा व्यवहार करती है आपके साथ, उसकी वजह से गेस्ट रुकते हैं और लंबे समय तक काम करते हैं। और नहीं करने का कारण तो आपको पता ही है, नेगेटिविटी सबसे घटिया और सबसे खतरनाक बीमारी है जो इंसान के अंदर घुस जाती है तो उसको तोड़ के रख देती है, उसको बिखेर देती है और उसको उसके लायक नहीं रखती। तो दोस्तों आपको पता है कि ग्लेज में रहने के फ़ायदे और न रहने के फ़ायदे क्या-क्या है। और दोस्तों मैं बता देता हूं कि आप इस चैनल पर बने रहना, इसी चैनल पर आपको हमेशा एक एक वीडियो आती रहेगी और कमाल की ऐसे वीडियो आने वाली जिसकी तमन्ना आपने कभी नहीं की, बहुत ही कमाल की। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो सबके साथ शेयर तो ज़रूर करना है। जय हिंद, वंदे मातरम।